Hello friends, welcome to my channel. आज हम peplum top की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए मैंने 1.5 मीटर फैब्रिक लिया है। ये फैब्रिक रेयॉन का है। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर फैब्रिक को फोर फोल्ड किया है और ये फोर फोल्ड हमने 11 इंच का लिया है। जितना आपका चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है, plus two inch margin add कर लेना है। और टॉप पार्ट की लेंथ हमने 15 इंच ली है। अब यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सेवन इंच। आर्मोल भी सेवन इंच है, लेकिन हम स्लीवलेस बनाएंगे तो आर्मोल हम हाफ इंच कम कर लेंगे। तो आर्मोल मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ इलेवन इंच। और यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ नाइन इंच। अभी इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हम वन इंच पे मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से हमें आर्मोल का शेप दे देना है। ये हमारा बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से एक और आर्मोल ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट का आर्मोल है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो यहाँ पर हम बोट नेक बनाएंगे। तो इसके लिए मैं नेक विड्थ ले रही हूँ फोर पॉइंट फाइव इंच और नेक डीप ले रही हूँ फोर इंच। और उसके बाद हम इस तरह से इसे शेप दे देंगे। तो मार्किंग हो गई है। अभी हम कटिंग कर लेंगे। तो सबसे पहले हम नेक और बैक आर्मोल से कटिंग करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर लेंगे। तो हमने फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। तो इस तरह से हमने टॉप पार्ट की कटिंग कर ली है। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो हमने फैब्रिक को टू फोल्ड करके रखा है। यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी इसे उठाते हुए हम इस तरह से फोल्ड करेंगे।
तो देखिए यहाँ पर हमारी फोल्ड साइड है, यहाँ पर भी फोल्ड साइड है और यहाँ पर हमारी ओपन साइड है। अभी जो हमने टॉप पार्ट कट किया था इसे हम यहाँ पर रखेंगे और इसे हमें बिल्कुल तिरछा ही रखना है इस तरह से। और जितने में इसका वेस्ट का साइज़ आ रहा है उतने में हम इसे एडजस्ट कर लेंगे और यहाँ पर हम वेस्ट का निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम लेंथ ले लेंगे यहाँ से। तो इसकी जो लेंथ है वो मैं ले रही हूँ ten inch plus one inch margin लेंगे तो इलेवन इंच की लेंथ ले रही हूँ मैं यहाँ पर। तो यहाँ पर इलेवन इंच पे मार्क करेंगे और दूसरे साइड में भी हम इलेवन इंच पर ही मार्क कर लेंगे। और उसके बाद इस दोनों निशानों को हमें स्ट्रेट कर लेना है, इसे हमें सीधा करना है और इसे सीधा यहाँ पे जोड़ना है। तो इस तरह से हमें इसे स्क्वायर बना लेना है और इसे हम यहाँ पर जोड़ देंगे। तो ये हमारा यहाँ पर स्क्वायर बन जाएगा। तो मार्किंग हो गई है बॉटम पार्ट की। अभी हम इसकी यहाँ से और यहाँ से कटिंग कर लेंगे। तो हमने बॉटम पार्ट की कटिंग कर ली है। तो देखिए ये हमारा बॉटम का पार्ट इस तरह से आएगा। अभी यहाँ पर हमारी फोल्ड साइड है दोनों तरफ, तो इसको भी हम कट करके सेपरेट कर लेंगे। तो ये हमारे फ्रंट और बैक के दो पार्ट्स हैं, ये देखिए। और ये टॉप पार्ट में हम अटैच करेंगे। तो यहाँ पर ये साइड से थोड़ा सा ज़्यादा है तो हम इसको कट करके दोनों पार्ट्स को बराबर कर लेंगे। तो देखिए हमने दोनों पार्ट्स को बराबर कर लिया है, टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को। अभी हम इसके बॉटम को फोल्ड करेंगे। तो सबसे पहले हम एक पार्ट को साइड में रख लेंगे और यहाँ पर हमें तीन साइड को फोल्ड करना है। ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हम इसको फोल्ड कर लेंगे। तीन साइड हम फोल्ड कर देंगे डबल फोल्ड। और इसी तरह से दूसरा पार्ट लेंगे और दूसरे पार्ट में भी तीन साइड को हमें डबल फोल्ड कर देना है। तो हमने बॉटम को फोल्ड कर लिया है और इसी तरह से हमने दूसरे पार्ट के भी बॉटम को फोल्ड कर लिया है।
अभी हम नेक बनाएंगे तो सबसे पहले नेक के लिए हम स्ट्रिप कट करेंगे। तो इसके लिए ये हमने फैब्रिक लिया है और फैब्रिक को हम फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर फ्रंट पार्ट को हम इसके ऊपर रखेंगे। फोल्ड साइड के ऊपर हमें फोल्ड साइड ही रखनी है। उसके बाद नेक के शेप में इसकी कटिंग कर लेनी है। तो हमने इसकी कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमने नेक के लिए स्ट्रिप कट कर ली है। अभी सेम इसी तरह से हम दूसरे पार्ट के लिए भी स्ट्रिप कट कर लेंगे। अभी हम इसको अटैच करेंगे। तो इस तरह से हमें टॉप पार्ट को ओपन करके रखना है और इसके ऊपर हमें स्ट्रिप को रखना है उल्टा और यहाँ पर हमें नेक के शेप में सिलाई लगा देनी है। अभी हमने दूसरा पार्ट लिया है और दूसरे पार्ट में के लिए भी हमने सेम इसी तरह से स्ट्रिप कट कर ली है। तो इस स्ट्रिप को भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और कट लगाने के बाद में हम स्ट्रिप को रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेंगे और इसे हम अच्छे से प्रेस भी कर लेंगे। और सेम इसी तरह से हमने दूसरे पार्ट में भी स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अब यहाँ पर भी हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और इस स्ट्रिप को भी हम रॉन्ग साइड में टर्न करके टॉप स्टिच लगा लेंगे और इसे प्रेस कर लेंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट का नेक बना लिया है। बाद में हम यहाँ पर इसे फोल्ड करते हुए हैंड स्टिच करेंगे और सेम इसी तरह से हमने दूसरे पार्ट का भी नेक बना लिया है। अभी हम दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर उल्टा रखेंगे। दोनों की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और शोल्डर्स अटैच कर लेना है। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम आर्म होल रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए ये हमने तिरछी पट्टी ली है, क्रॉस स्ट्रिप, और इस पट्टी को हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेंगे। और सेम इसी तरह से दूसरे साइड के लिए भी हमने स्ट्रिप ली है, इसे भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अभी यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और कट लगाने के बाद में हम इसे रॉन्ग साइड में डबल फोल्ड कर देंगे।
तो हमने आर्म होल को रेडी कर लिया है। अभी हम टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हम बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेंगे और इसी तरह से बैक पार्ट को भी अटैच कर लेंगे। तो हमने टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है। अभी हम इसे उल्टा करेंगे और दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे।